गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें तथा इस वीडियो के अंत में आपके लिए एक प्रश्न है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। वीडियो की पीडीएफ आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डेली क्विज के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें तथा इसका ऑडियो सुनने के लिए हमें खबरी पर फॉलो करें। सभी लिंकों को मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आज के इस वीडियो में हम इकतीस अक्टूबर के current affairs के बारे में डिस्कस करेंगे। सभी प्रश्नों को हम डिटेल में पढ़ेंगे और उनसे जुड़े हुए इंपॉर्टेंट पॉइंट भी जानेंगे। सभी प्रश्न सिलेक्टेड तथा competition exam के लिए महत्वपूर्ण है। यह वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। पिछले वीडियो में मैंने आपसे पूछा था लुइस एर्से किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं। इसका राइट आंसर है option B Bolivia. Luis Arce Bolivia देश के नए राष्ट्रपति बने हैं। वीडियो स्टार्ट करते हैं। भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन नियुक्त हुए हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यशवर्धन सिन्हा। भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त यशवर्धन सिन्हा नियुक्त हुए हैं। मुख्य सूचना आयुक्त के बारे में जानकारी। केंद्रीय सूचना आयोग में एक मुख्य सूचना आयुक्त और दस से अधिक सूचना आयुक्त शामिल होते हैं, जिन्हें समिति के सुझाव पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। पहले मुख्य सूचना आयुक्त वजाहत हबीबुल्ला थे। पहली महिला सूचना आयुक्त दीपक सिंधु थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, रंजना काला को किस राज्य में प्रमुख वन संरक्षण नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी उत्तराखंड। रंजना काला को उत्तराखंड राज्य में प्रमुख वन संरक्षण नियुक्त किया गया है। इस क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पॉइंट, रंजना काला जयराम का स्थान लेंगी। उत्तराखंड के बारे में जानकारी, इसकी राजधानी देहरादून और गैरसैंण है। इसकी स्थापना नौ नवंबर दो हज़ार को हुई थी। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं। गवर्नर बेबी रानी मौर्य है। मुख्य न्यायाधीश के एम जोसेफ है। तीन पड़ोसी राज्य हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और हरियाणा। दो पड़ोसी देश तिब्बत और नेपाल है। इसकी विधानसभा की सीट इकहत्तर, लोकसभा की सीट पांच, राज्यसभा की सीट तीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एच ए एल ने किस कंपनी के साथ चार सौ करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट परिवर्तन पर समझौता किया है? इसका राइट आंसर है option B Tech Mahindra. H A L ने टेक महिंद्रा कंपनी के साथ चार सौ करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट परिवर्तन पर समझौता किया है। इस क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस प्रोजेक्ट के जरिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के एंटरप्राइजेस रिसोर्सेज प्लानिंग कार्यक्रम को लागू किया जाएगा। एच ए एल इसका फुल फॉर्म होता है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। इसकी स्थापना हुई थी तेईस दिसंबर उन्नीस सौ चालीस में।
मुख्यालय बेंगलोर कर्नाटक में स्थित है। इसके M D and chairman R Madhavan हैं। टेक महिंद्रा टेक महिंद्रा के बारे में जानकारी। टेक महिंद्रा लिमिटेड एक भारतीय बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी कंपनी है जो सूचना प्रौद्योगिकी और व्यापार प्रक्रिया आउटसोर्सिंग सेवाएं प्रदान करती है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई थी। मुख्यालय पुणे में है। संस्थापक Anand Mahindra, C E O C P Gurnani है। इसके parents organisation Mahindra group. Next question, निम्न में से कौन उत्तर रेलवे के नए महाप्रबंधक बने हैं? इसका राइट आंसर है option D Ashutosh Gangwal. Ashutosh Gangwal उत्तर रेलवे के नए महाप्रबंधक बने हैं। इस क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पॉइंट, उत्तर रेलवे इसको इंग्लिश में बोलते हैं नॉर्थन रेलवे। इसकी स्थापना हुई थी चौदह अप्रैल उन्नीस सौ बावन में। इसका मुख्यालय दिल्ली में स्थित है। भारतीय रेलवे इसको इंग्लिश में बोलते हैं इंडियन रेलवे। इसकी स्थापना हुई थी सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। रेल मंत्री पीयूष गोयल, रेल बोर्ड के अध्यक्ष विनोद कुमार यादव, आर पी एफ एस महानिदेशक अरुण कुमार, स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री John Mathai. Next question, Zeta तूफान ने सबसे ज्यादा किस देश को प्रभावित किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अमेरिका। जेटा तूफान ने सबसे ज्यादा अमेरिका देश को प्रभावित किया है। इस क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पॉइंट, अमेरिका के बारे में जानकारी। अमेरिका उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। इसको यू एस ए भी बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। इसको हिंदी में बोलते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका। इसकी राजधानी वॉशिंगटन डी सी है। करेंसी अमेरिकी डॉलर। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप। अमेरिका की स्पेस एजेंसी का नाम नासा है, जिसका मुख्यालय वॉशिंगटन डी सी में है। अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डी सी पोटोमैक नदी के किनारे स्थित है। अमेरिका की संसद का नाम कांग्रेस है। मिसौरी नदी यू एस ए की सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डी एम आर सी ने किसके साथ मिलकर बहुउद्देशीय स्मार्ट कार्ड लॉन्च किया है? इसका राइट आंसर है option A S B I card. D M R C ने एस बी आई कार्ड के साथ मिलकर बहुउद्देशीय स्मार्ट कार्ड लॉन्च किया है। इस क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पॉइंट, डी एम आर सी के सहयोग से एस बी आई कार्ड ने एक संपर्क रहित बहुउद्देशीय कार्ड लॉन्च किया है जो क्रेडिट कार्ड और मेट्रो स्मार्ट कार्ड के रूप में कार्य करेगा। जब भी बैलेंस सौ रुपये से कम होगा तो यह अपने उपयोगकर्ता को ऑटो टॉप अप सुविधा वाले स्मार्ट कार्ड के रूप में उपयोग करने में सक्षम होगा। डी एम आर सी इसका फुल फॉर्म होता है दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन। इसकी स्थापना हुई थी तीन मई उन्नीस सौ पंचानवे में। मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। सी ई ओ मंगू सिंह है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के उच्च न्यायालय ने अदालत की कार्रवाई की लाइव स्ट्रीमिंग शुरू की है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी गुजरात। गुजरात राज्य के उच्च न्यायालय ने अदालत की कार्रवाई की लाइव स्ट्रीमिंग शुरू की है। गुजरात के बारे में जानकारी, गुजरात पश्चिम भारत में स्थित एक राज्य है। इसकी उत्तर पश्चिमी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी है जो पाकिस्तान से लगी हुई है। इसकी राजधानी गांधीनगर, सबसे बड़ा शहर अहमदाबाद, राजभाषा गुजराती। गठन हुआ था एक मई उन्नीस सौ साठ को। इसके राज्यपाल आचार्य देवव्रत, मुख्यमंत्री विजय रूपाणी। विधानसभा की सीट एक सौ बयासी, राज्यसभा की सीट ग्यारह, लोकसभा की सीट छब्बीस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी space agency E O S one satellite को P S L V C forty nine rocket से लॉन्च करेगी? इसका राइट आंसर है option C ISRO. ISRO space agency E O S zero one satellite को P S L V C forty nine rocket से लॉन्च करेगी। इस क्वेश्चन के important point, E O S one इसका फुल फॉर्म हो जाएगा earth observation satellite one. P S L V C forty nine इसका फुल फॉर्म हो जाएगा polar satellite launch vehicle. ISRO ISRO Bharat की स्पेस एजेंसी का नाम है। इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसको हिंदी में बोलते हैं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान। इसका मुख्यालय बेंगलोर कर्नाटक में स्थित है। इसकी स्थापना पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर में हुई थी। इसके संस्थापक विक्रम साराभाई है, अध्यक्ष के सिवान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्नातक चिकित्सा पाठ्यक्रमों में सरकारी स्कूल के छात्रों को सात दशमलव पाँच प्रतिशत आरक्षण प्रदान किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य सरकार ने स्नातक चिकित्सा पाठ्यक्रम में सरकारी स्कूल के छात्रों को सात दशमलव पाँच प्रतिशत आरक्षण प्रदान किया है। तमिलनाडु के बारे में जानकारी, तमिलनाडु भारत का एक दक्षिण राज्य है। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। सबसे बड़ा शहर चेन्नई, राजभाषा तमिल। गठन हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। इसके राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित, मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी। विधानसभा की सीट दो सौ पैंतीस, राज्यसभा की सीट अठारह, लोकसभा की सीट उनचालीस। इसके पड़ोसी राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व बचत दिवस कब मनाया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी तीस अक्टूबर। तीस अक्टूबर को विश्व बचत दिवस मनाया गया है। इस क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पॉइंट, विश्व बचत दिवस को मनाने का उद्देश्य लोगों को मुख्य रूप से पैसे बचाने के लिए शिक्षित करना और देश की अर्थव्यवस्था और व्यक्तियों के लिए बचत के महत्व को बढ़ावा देना है। अक्टूबर माह के कुछ इंपॉर्टेंट डेज हैं जिनको मैं आपको रिवीजन करा दे रहा हूँ। एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस मनाया जाता है, इसको वरिष्ठ नागरिक दिवस भी बोलते हैं। एक अक्टूबर को राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस भी मनाया जाता है। दो अक्टूबर को महात्मा गांधी जन्म दिवस मनाया जाता है, जिसको हम गांधी जयंती बोलते हैं।
दो अक्टूबर को लाल बहादुर शास्त्री जयंती मनाई जाती है। तीन अक्टूबर को विश्व प्राकृतिक दिवस मनाया जाता है। तीन अक्टूबर को जर्मनी एकता दिवस मनाया जाता है। चार अक्टूबर को विश्व पशु दिवस मनाया जाता है। चार अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अखंडता दिवस मनाया जाता है। पाँच अक्टूबर को विश्व आवास दिवस मनाया जाता है। आठ अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है भारत में। आठ अक्टूबर को विश्व वयोवृद्ध दिवस मनाया जाता है। नौ अक्टूबर को भारतीय प्रादेशिक सेना दिवस मनाया जाता है। नौ अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया जाता है। नौ अक्टूबर को काशीराम जयंती मनाई जाती है। दस अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। दस अक्टूबर को राष्ट्रीय डाक दिवस मनाया जाता है। दस अक्टूबर को राष्ट्रीय डाक तार दिवस मनाया जाता है। बारह अक्टूबर को कोलंबस दिवस मनाया जाता है। बारह अक्टूबर को विश्व अर्थराइटिस दिवस मनाया जाता है। तेरह अक्टूबर को विश्व दृष्टि दिवस मनाया जाता है। चौदह अक्टूबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। चौदह अक्टूबर को विश्व मानक दिवस मनाया जाता है। पंद्रह अक्टूबर को विश्व छड़ी दिवस मनाया जाता है। पंद्रह अक्टूबर को विश्व ग्रामीण महिला दिवस मनाया। सोलह अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। सोलह अक्टूबर को विश्व एनेस्थीसिया दिवस मनाया जाता है। सोलह अक्टूबर को कान्हा राष्ट्रीय उद्यान दिवस मनाया जाता है। सत्रह अक्टूबर को विश्व ट्रामा दिवस मनाया जाता है। सत्रह अक्टूबर को गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। सत्रह अक्टूबर को विश्व आघात दिवस मनाया जाता है। बीस अक्टूबर को राष्ट्रीय सॉलिडारिटी दिवस मनाया जाता है। इक्कीस अक्टूबर को आजाद हिंद फौज स्थापना दिवस मनाया जाता है। इक्कीस अक्टूबर को पुलिस स्मरणोत्सव दिवस मनाया जाता है। चौबीस अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है। चौबीस अक्टूबर को विश्व विकास सूचना दिवस मनाया जाता है। चौबीस अक्टूबर को पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है। चौबीस अक्टूबर को विश्व आयोडीन अल्पता दिवस मनाया जाता है। पच्चीस अक्टूबर को श्री हनुमान जयंती मनाई जाती है। तीस अक्टूबर को विश्व मितव्ययिता दिवस। इकतीस अक्टूबर को इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि मनाई जाती है। इकतीस अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल जयंती मनाई जाती है। इकतीस अक्टूबर को संकल्प दिवस मनाया जाता है। इकतीस अक्टूबर को एकता दिवस मनाया जाता है। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था, एक क्वेश्चन आपके लिए रहेगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है और इसका जो राइट आंसर रहेगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के स्टार्टिंग में दे दूंगा। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सुमंगल और छात्रवृत्ति वेब पोर्टल को लॉन्च किया है? इसका राइट आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए फ्रेंड्स।
वीडियो को पूरा अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें। अंत में आपसे एक प्रश्न पूछा गया है, उसका उत्तर कमेंट में लिखें तथा आपका कोई सजेशन हो तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। यह वीडियो आप अधिक छात्रों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। वीडियो को स्टूडेंट को शेयर करें तथा ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।